Morning class, welcome back to EVS class. So students, आपने पता किया आपके आसपास ये आपके आसपास ये नेबरहुड सर्विसेज हैं हैं तो कहाँ है, किस एरिया में है, पता किया होगा I think, पूछा होगा पापा मम्मा से, पूछा या नहीं? ये सब जो मैम बोलती हैं ये आपका होमवर्क है और आपको करना है, ठीक है। देखो पहले होमवर्क कहाँ मिलता था, नोटबुक और कॉपीज बुक्स में मिलता था। अब आपको ये इस वे में होमवर्क मिल रहा है तो ये भी आपको करना है। देखो डिफरेंट टाइप का होमवर्क हो गया ना, तो ये भी आपको करना है। नेक्स्ट है come to the page number 82, activity. अब ये एक्टिविटी तो आपको ही करनी है। यहाँ पे कुछ लोगोज दिए हुए हैं, ठीक है, ये सिंबल्स दिए हुए हैं। अब ये किसके हैं ये आपको यहाँ पर लिखना है। Look at this logos of some neighbourhood services, services and write their meanings, और इसके मीनिंग्स यहाँ पर आपको लिखना है, ठीक है। It's your homework, so you have to do. Now next है place, places of worship. Worship means पूजा, ठीक है। तो पूजा कहाँ करते हैं हम? मंदिर में, गुरुद्वारे में, मॉस्क्यू में और चर्च में। तो ये चारों ही आपको दिखाई दे रहे हैं, यस। तो पीपल फॉलो डिफरेंट रिलीजन्स, यानी कि हम इंडिया में रहते हैं और इंडिया में बहुत सारे धर्म और जाति के लोग रहते हैं, तो बहुत सारे धर्मों के लोग रहते हैं, रहते हैं ना, तो सब अपने अपने धर्म को फॉलो करते हैं, रिलीजन्स को फॉलो करते हैं। And go their respective places of worship. We should respect religions and their way of worship. तो हम उनके धर्मों की हम रेस्पेक्ट करते हैं और जैसे भी वो पूजा करते हैं हम उस वे को भी रेस्पेक्ट करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर कोई मॉस्क्यू में जाना चाह रहा है तो वो मन, मन चर्च में नहीं जा सकता, चर्च में जा रहा है तो टेंपल में नहीं जा सकता, ऐसा नहीं है। इंडिया में ऐसा नहीं है। आप जिस भी धर्म को मानते हो आप मान सकते हो और उसके अकॉर्डिंग पूजा कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो मॉस्क्यू में कौन जाते हैं? A place of worship for Muslims. Muslims, ये जो मॉस्क्यू दिख रहा है इसमें मुस्लिम्स पूजा करते हैं, ठीक है। Now church, a place of worship for Christians. जो क्रिश्चियन, अच्छा क्रिश्चियन, क्रिसमस आ रहा है क्या अभी? यस, क्रिसमस, क्रिसमस तो चला गया होगा, यस चला गया। ट्वेंटी फिफ्थ को सेलिब्रेट करेंगे क्रिसमस। Now next है temple, a place of worship for Hindus. Hindu जो होते हैं पूजा के लिए कहाँ जाते हैं? टेम्पल में। Now gurdwara, a place of worship for Sikh. तो सिख कहाँ जाते हैं? गुरुद्वारे, ठीक है। अच्छा, हमने लंगर वाला चैप्टर पढ़ा था, तो गुरुद्वारे में क्या होता है? लंगर होता है, यस।
तो प्लेस, प्लेसेस ऑफ वर्शिप, ये सब जो जितनी ये चारों प्लेसेस हैं यहाँ पर हम क्या करते हैं, पूजा करते हैं, ठीक है। Now let's recap में आ जाओ पेज नंबर 83 पे, एक बार और देख लेते हैं कि हमने इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ा है, ठीक है। वर्क एंड नाइबरहुड, वर्क के बारे में पढ़ा हमने, ऑक्यूपेशन के बारे में, और नाइबरहुड यानी कि हमारे आसपास का जो एरिया है वहाँ पर जो भी सर्विसेज हैं वो क्या हैं और कैसी हैं, ठीक है, ये पढ़ा हमने। Now first one is occupation, जिसको करने के बाद आप मनी अर्न करते हो वो आपका ऑक्यूपेशन हुआ, जिसको करने, करने से आपको, अ, पैसे मिल रहे हैं, आपको मनी मिल रही है, ठीक है। Farming, service, business, some other occupations, work at home, ठीक है। Now next है neighbourhood services, school, market, movie, ये सब जो भी हमारे आसपास हैं, supermarket, post office, park, hospital, bank, police station, ये सब क्या है बेटा हमारी नाइबरहुड सर्विसेज। फिर नेक्स्ट है place of worship, mosque, church, temple, gurdwara. ये तीन पार्ट में हमने ये चैप्टर को कंप्लीट किया है। बेटा यहाँ पे आप ऑक्यूपेशन में देख रहे हो वर्क एट होम भी है, जो भी घर के काम होते हैं वो मम्मा भी करती हैं, पापा भी करते हैं, आप लोग भी करते हो, करते हो ना, तो आपको सबकी एक दूसरे की हेल्प करते हुए, मतलब आप एक फैमिली में रहते हो तो आपको एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। तो है तो ये भी काम है, वर्क एट होम ये भी काम है, तो इसके लिए क्या पैसे मिलते हैं? नहीं मिलते हैं, लेकिन एक दूसरे की हेल्प करते हैं हम, एक दूसरे की केयर करते हैं, इसलिए हम सब मिलजुल करके अपने घर का काम कर लेते हैं, ठीक है। बट इसके लिए कोई पेमेंट, कोई मनी मिलती है क्या? मम्मा को मिलती है या पापा को मिलती है, वो लोग घर का काम करते हैं तो नहीं, लेकिन इसलिए सब लोग मिलजुल करके घर का काम कर लेते हैं एक दूसरे की हेल्प करते हुए। आप लोगों की केयरिंग भी आ गई इसमें, फिर एक दूसरे की केयरिंग भी आ गई इसमें, ठीक है। तो इस तरह से हम नाउ अब इस तरह से चैप्टर को हमने कंप्लीट किया है। अब बारी है एक्सरसाइज की। Now it's time to do solve this exercise. First one is correct option, correct answer, ठीक है। अब आपको क्या करना है, चैप्टर पढ़ा है हमने, आंसर्स आपको बताना है। Dash is the work done for others as a occupation, business, singing, service. तो इन तीनों ऑप्शन में से बिजनेस, बिजनेस, सिंगिंग, सर्विस में से क्या है जो कि is the work done for others, जो आप दूसरों के लिए करते हो एज अ ऑक्यूपेशन, ठीक है, जो आप दूसरों के लिए करते हो बट वो है आपका ऑक्यूपेशन, तो वो किसमें होता है बेटा? सर्विस में होता है। सिंगिंग तो नहीं है, वो तो आप अपने लिए गा रहे हो, ठीक है, दूसरों के लिए तो नहीं कर रहे हो ना। बिजनेस है वो भी आप अपने लिए करते हो, आपका अपना बिजनेस होता है, बट सर्विस क्या होती है, आप किसी के अंडर करते हो, ठीक है। आप अब जैसे कि सर्विस में हमने देखा था service is the work done for others, ठीक है, ये आप दूसरों के लिए करते हो, लेकिन वो होता आपका ऑक्यूपेशन है। जैसे कि a large number of people give their services, अपनी सर्विस कहाँ देते हैं? मीन्स स्कूल में, कॉलेजेस में। अब स्कूल तो स्कूल से कनेक्टेड है ना, तो स्कूल में अपनी सर्विस हम स्कूल में दे रहे हैं, फिर कॉलेज में दे रहे हैं, बैंक में दे रहे हैं, हॉस्पिटल में दे रहे हैं, post office, railway, police force, military, वहाँ पर हम अपनी सर्विसेज दे रहे हैं और वो हमारा काम है। लेकिन जो बिजनेस है, अब बिजनेस में तो हमारा खुद का बिजनेस होता है ना, हमारा खुद का बिजनेस होता है, तो वो हम अपने लिए करते हैं, ठीक है। हम अपनी सर्विस को प्रोवाइड नहीं कर रहे, दूसरों के लिए नहीं कर रहे हैं, वो हम अपने लिए कर रहे हैं। तो जो सर्विस होती है वो किसके लिए होती है? दूसरों के लिए। यहाँ आ जाएगा सर्विस। फिर है dash is a place where we go when we are sick. Hospital जाते हैं, बैंक जाते हैं या पोस्ट ऑफिस जाते हैं जब हम बीमार होते हैं? हॉस्पिटल ही जाते हैं। Now dash is the place where we deposit our money. अपने, अपनी मनी हम कहाँ डिपॉजिट करते हैं, जमा करते हैं? पार्क में करते हैं, बैंक में करते हैं, हॉस्पिटल में करते हैं? पार्क में जाते हैं क्या अपने पैसे जमा करने, या हॉस्पिटल में जाते हैं? बैंक में जाते हैं, ठीक है। अपनी मनी को डिपॉजिट करने हम कहाँ जाते हैं? बैंक में जाते हैं। Now next है fill in the blanks. People do different kinds of work to earn. लोग अलग-अलग काम करते हैं, अलग-अलग ऑक्यूपेशन होता है उनका, क्या करने के लिए? टू अर्न मनी, मनी को कमाने के लिए, मनी अर्न करने के लिए, मनी पैसे, पैसा, पैसा लेने के लिए, ठीक है। Now dash next है a dash grows food crops. कौन करता है फसलें, कौन उगाता है? फार्मर। और उनका ऑक्यूपेशन क्या है बेटा? फार्मिंग। क्या हो जाएगा? फार्मिंग। नेक्स्ट है a dash station provides a safety and security. कौन हमें सेफ्टी और सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है? पुलिस। पुलिस। नेक्स्ट है true false. Banks and hospitals are neighbourhood services. Yes, neighbourhood है ना ये सर्विसेज, हमारे आसपास ही है। Now ATM is a small medical facility. Medical facility है क्या एटीएम? नहीं, ये तो मनी यानी कि विड्रॉ करने की फैसिलिटी है, तो ये हो जाएगा फॉल्स। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं? मनी ले सकते हैं। Now Sikhs worship in gurdwara. Sikh जो होते हैं वह पूजा के लिए गुरुद्वारे जाते हैं। यस, तो ये true. Now come to the question answer. Why do people work? काम क्यों करते हैं?
अभी आगे हमने पढ़ा था अपनी बेसिक नीड्स को फुलफिल करने के लिए हमें मनी की ज़रूरत होती है और मनी कहाँ से आएगा जब आप वर्क करोगे, ठीक है। तो people work to earn money and make a living. जिंदा रहने के लिए, अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए हमें पैसों की ज़रूरत होती है, मनी की ज़रूरत होती है, ठीक है। Now second है what are neighbourhood services. अब नाइबरहुड सर्विसेज क्या होती हैं? तो the services <clears throat> ये वो होती हैं, neighbourhood services are variety of services we get in our neighbourhood which make our life comfortable. ये हमारी लाइफ को बहुत ईजी बना देती है, बनाती है ना, school, hospital, bank, police station, markets, ये सब अगर हमारे आसपास है, हमारे लोकलाइट है, तो इससे क्या होगा, हमारी लाइफ बहुत, हमारी डेली लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी, हमारी कंफर्टेबल हो जाएगा सब कुछ, ठीक है। Now next है what is police station. Police station क्या होता है? Police station is a place which provide safety and security to the neighbourhood. Okay, police क्या करती है? हमें सेफ्टी एंड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, करती है ना? यस। क्वेश्चन आंसर लिखना है हमें डायरेक्ट कॉपी में, हार्ड वर्ड्स रहने दीजिएगा, अभी हम नहीं लिख रहे हैं, और ये बुक एक्सरसाइज आप बुक में ही सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन आंसर केवल आपको नोटबुक में लिखना है, ठीक है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पीरियड में, नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट चैप्टर में। Okay, bye bye.